हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल SUHAIL ACADEMY में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप सभी लोगों की तैयारी यूपी पुलिस कांस्टेबल की बहुत ही शानदार तरीके से चल रही होगी। दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि यूपी पुलिस कांस्टेबल में जो आपकी सिलेक्शन की राह आसान करने वाली है दोस्तों वो है आपकी रीजनिंग और आपकी Hindi. तो आज दोस्तों जो हम बात करने वाले हैं वो ये बात करने वाले हैं दोस्तों कि हम अपनी रीजनिंग को कैसे बेहतरीन कर सकते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि रीजनिंग का आपका सबसे बड़ा दोस्तों पार्ट रहने वाला है आपके कांस्टेबल एग्जाम में। कुल मिलाकर दोस्तों डेढ़ सौ क्वेश्चन है, जिसमें से पचपन से लेकर छप्पन क्वेश्चन दोस्तों आपके सिर्फ और सिर्फ आपकी रीजनिंग से दोस्तों पूछे जाने हैं। तो सिलेक्शन में सबसे बड़ा दोस्तों जो रोल आपका रहेगा वो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ रीजनिंग का रहने वाला है। और अगर आप रीजनिंग में दोस्तों कमजोर हो गए, रीजनिंग में आपके क्वेश्चंस गलत हो गए, या फिर रीजनिंग में दोस्तों आप स्कोर नहीं कर पाए, तो दोस्तों फिर सिलेक्शन बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए अभी भी समय है, अभी ऐसा नहीं है कि बहुत समय निकल चुका है, अभी भी आपका समय है। एक कोई बेहतरीन सा टीचर मैं आपको सजेस्ट कर दूंगा जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों उसकी वीडियो आपको जो है आपके यूट्यूब पर मिल जाएंगी उन टीचर की, तो आप बने रहना। मैं लास्ट में दोस्तों बता दूंगा कि कहां से आपको रीजनिंग पढ़नी है, ठीक है। तो आज दोस्तों हम लोग यही बात करेंगे कि रीजनिंग की हमारी एक स्ट्रेटेजी क्या रहनी चाहिए हमारे यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए। आप सभी को पता है दोस्तों पचपन से लेकर छप्पन क्वेश्चंस का दोस्तों आपका वेटेज रहने वाला है आपकी यूपी पुलिस की आपकी यूपी पुलिस की रीजनिंग वाले सब्जेक्ट में, ठीक है। तो रीजनिंग में सबसे पहले तो दोस्तों आपको लगभग सभी टॉपिक को, ठीक है, लगभग सभी टॉपिक को दोस्तों आपको कवर करना है। देखिए जब तक आपका सिलेबस नहीं होगा तब तक दोस्तों रीजनिंग नहीं होगी। कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे रीजनिंग हो, मैथ हो, Hindi हो, कोई भी दोस्तों सब्जेक्ट हो आपका, सबसे पहले तो दोस्तों हमें सिलेबस ही कंप्लीट करना है। बगैर सिलेबस कंप्लीट किए दोस्तों सिलेक्शन नहीं हो सकता। और ऐसे में दोस्तों यही सबसे बड़ा टास्क है कि यार चालीस दिन में या पैंतालीस दिन में हम अपना मैथ, अपना जो है रीजनिंग का सिलेबस कैसे कंप्लीट करें, कैसे क्या करें, यही समझ आपको नहीं आ रहा होगा। तो सब कुछ दोस्तों बताने वाला हूं, बिल्कुल टेंशन मत लो, ठीक है। तो सभी टॉपिक को दोस्तों आपको कवर करना होगा। रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हैं जो आपके यूपी पुलिस में पूछे जाते हैं, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। और उसके बाद दोस्तों जो आपका प्रीवियस ईयर पेपर हुआ था, ठीक है, यूपी पुलिस का दो हज़ार अठारह और उन्नीस में, उसको दोस्तों जरूर आपको एनालिसिस करना है। उसकी रीजनिंग आपको जरूर दोस्तों देखनी है कि किस प्रकार से क्वेश्चन आपकी रीजनिंग में पूछे जा रहे हैं या फिर पूछे गए हैं आपकी रीजनिंग में। उन क्वेश्चंस को देखो, उन क्वेश्चंस को दोस्तों खुद से करने की एक बार ट्राई करो कि आप कैसे दोस्तों उन क्वेश्चंस को बनाते हैं, कैसी दोस्तों आपकी अप्रोच रहती है, ठीक है, किस प्रकार से आप क्वेश्चंस को बना रहे हैं, वो दोस्तों एनालिसिस करना आपका बहुत ज्यादा जरूरी है आपका रीजनिंग वाले पार्ट में, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर पेपर को दोस्तों जरूर देखना है आपको, ये दोस्तों आपका लिए मस्ट है, ठीक है।
ये दोस्तों काम आपको जरूर करना है। लेबल देखना है, कैसे क्वेश्चन बनने हैं ये देखना है, कौन से चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन बनने हैं ये आपको देखना है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर पेपर दोस्तों जरूर आपको एनालिसिस करना है, चाहे आप PRACTICE SET से करें या फिर कहीं से भी दोस्तों आप पीडीएफ वगैरह डाउनलोड करें, आपको दोस्तों ये एनालिसिस जरूर करना है, ठीक है। आपके कुछ चैप्टर हैं दोस्तों, जैसे पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग वाला दोस्तों आपका चैप्टर है, इम्बेडेड फिगर वाले दोस्तों चैप्टर है, और, और भी दोस्तों आपके फिगर वाले प्रश्न कुछ इस प्रकार से आ जाते हैं कि कोई ऐसी आकृति दी है, ठीक है, उसमें कुछ इस प्रकार से दोस्तों लगा देते हैं, ऐसे कर कर, ऐसे कर कर, या फिर ऐसे ऐसे कर कर, और यहीं पर दोस्तों ऐसे कर देते हैं, कुछ इस प्रकार से काट देते हैं, ठीक है। और इधर भी दोस्तों सेम ऐसी ही कंडीशन लगा देते हैं, तो पूछते हैं इस वाले हिस्से में किस प्रकार की आकृति जो है बनेगी। तो ये सब क्वेश्चन दोस्तों यूपी पुलिस में बहुत ज्यादा दोस्तों आपके पूछे जाते हैं। आप प्रीवियस ईयर उठाकर देख लेना, कोई भी दोस्तों बात हवा में नहीं कर रहा हूं, सब बात दोस्तों आपको एनालिसिस के बाद ही बता रहा हूं। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपकी यूपी पुलिस में रीजनिंग है, और आपके जो फिगर वाले क्वेश्चन है, सिटिंग अरेंजमेंट है, आपका ब्लड रिलेशन है दोस्तों, सभी इंपॉर्टेंट हैं। डायरेक्शन डिस्टेंस वाले दोस्तों क्वेश्चन है, ठीक है। दूरी वाले की कोई बंदा है, ठीक है, पहले वो पूरब की ओर चलता है, 5 किलोमीटर चलता है, फिर वह अपना जो है राइट लेता है, इसका राइट किधर होगा, इधर को होगा, फिर 3 किलोमीटर चलता है, फिर वो अपना लेफ्ट लेता है, फिर वो इधर को चलता है। अब उसका मुंह किस दिशा में है, तो अब उसका मुंह किस दिशा में है सर, पूरब दिशा में है। ये क्वेश्चन दोस्तों आपसे यूपी पुलिस में खूब बनते हैं। इस प्रकार से दोस्तों क्वेश्चन आपके जो है रीजनिंग में आपको बनते हुए नजर आते हैं। आपको सिलेबस कंप्लीट करा, आपने चैप्टर करे, उसके बाद दोस्तों चैप्टर वाइज PRACTICE SET जरूर करना मेरे दोस्तों, ठीक है। रिवीजन आपको जरूर करना है, आप कितना भी पढ़ लें, अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे दोस्तों तो सब दोस्तों पीछे वाला भूलने वाले हैं आप, इसलिए दोस्तों रिवीजन जरूर करना है। चाहे आप दोस्तों एक चैप्टर पढ़ें, जैसे मान लीजिए आपने स्टार्ट करा कोडिंग एंड डिकोडिंग, ठीक है, आपने ये दोस्तों कंप्लीट कर लिया कोडिंग वाला चैप्टर, उसके बाद दोस्तों आप अगले चैप्टर पे पहुंच गए सिटिंग अरेंजमेंट पे, ठीक है। तो जब आप सिटिंग अरेंजमेंट कर रहे हैं तो दोस्तों आपके इसके क्वेश्चन भी आपको लगाने हैं, रोज दोस्तों लगाने हैं, आधा घंटा 15-20 मिनट रोज देने हैं इसके क्वेश्चंस पर भी, चाहे आप चैप्टर वाइज दे दें या फिर कोई मॉक टेस्ट दोस्तों ऐसा देख लें जो सेक्शन वाइज हो, जो आपका चैप्टर वाइज हो वो मॉक टेस्ट दे दें। इसका रिवीजन होना जरूरी है, ऐसा नहीं है कि आगे बढ़ते गए और पीछे का दोस्तों भूलते गए, इसलिए दोस्तों इसका रिवीजन होना जरूरी है। जो आप पहले पढ़ चुके हैं उसको दोस्तों पढ़ना बहुत जरूरी है, तभी दोस्तों वो याद रहेगा, अन्यथा आपको याद चीज नहीं रहेगी, ठीक है। मॉक टेस्ट दोस्तों आपको जरूर लगाने हैं और उन मॉक टेस्ट में दोस्तों आपको ये भी एनालिसिस करना है कि आपकी गलती दोस्तों कहां पर हो रही है, किस चैप्टर में आप गलती कर रहे हैं। मान लीजिए आपने मॉक टेस्ट लगाया दोस्तों 50 क्वेश्चन का, ठीक है, उन 50 क्वेश्चन में से दोस्तों आपने 40 क्वेश्चन बना लिए और आपने 5 क्वेश्चन दोस्तों वो थे जो आपने छोड़ दिए और 5 क्वेश्चन आपके गलत हुए। जो क्वेश्चन आपके गलत हुए हैं वो किस चैप्टर के हैं, और अगर आपके क्वेश्चन के चैप्टर जो आपसे गलत हुए हैं वो दोस्तों आप चैप्टर कर चुके थे तो फिर उसको दोस्तों आपको रिवीजन की जरूरत है। वो चैप्टर अब आपका रिवीजन दोस्तों मांग रहा है, उसको समय दीजिए, उसको रिवीजन कीजिए, ठीक है। ये दोस्तों काम आपको करना पड़ेगा। सिलेक्शन के लिए दोस्तों रीजनिंग ही सबसे बड़ा हथियार है और अगर आप रीजनिंग नहीं पढ़ेंगे दोस्तों यूपी पुलिस कांस्टेबल में सिलेक्शन आपका नहीं होगा और कांस्टेबल ही नहीं यूपीएसआई में भी नहीं होगा, क्योंकि रीजनिंग यूपी पुलिस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों पार्ट है। तो रीजनिंग आपको जरूर पढ़नी है। अब मैं आपको ये बता देता हूं रीजनिंग आपको पढ़नी कहां से है। देखिए अभी आपके पास मोटे मोटे मानूं तो 40 से 42, 43, 45 दिन के आसपास आपके पास समय है, ठीक है। यूट्यूब पर दोस्तों आपको कोई कोर्स लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास पैसे नहीं है, आप नहीं लेना चाहते किसी का पेड कोर्स, तो आपके लिए मैं बता देता हूं रीजनिंग आपको कहां मिलेगी, ये ध्यान से सुनिए। यूट्यूब पर आप सभी को पता होगा एक चैनल है रैंकर्स गुरुकुल का, ठीक है, कोई प्रमोशन नहीं है मेरे दोस्त। तो रैंकर्स गुरुकुल का यूट्यूब पर एक चैनल है, उसमें दोस्तों आरजी विक्रमजीत आप सभी लोग जानते होंगे जो रीजनिंग के गुरु हैं और मुखर्जी नगर में दोस्तों काफी सारे बच्चे, काफी भौकाल है उनका और अच्छे खासे दोस्तों बेहतरीन टीचर हैं अपने आप में। उनकी दोस्तों एक यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा, ये दोस्तों एक प्लेलिस्ट है जिसमें 40 वीडियो हैं इनकी रीजनिंग की, ठीक है। सभी टॉपिक आपके कवर हैं। इन 40 वीडियो को दोस्तों आप कवर कर लीजिए। ये प्लेलिस्ट है दोस्तों, इस प्लेलिस्ट को आप कवर कर लीजिए, आपकी दोस्तों रीजनिंग कवर हो जाएगी। यूपी पुलिस की भी, एसआई की भी, किसी का भी एग्जाम दे देना, आपकी रीजनिंग में दोस्तों कोई गलती नहीं रहेगी। तो इस प्लेलिस्ट को आप देख लेना, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। लिंक भाई नीचे DESCRIPTION में डाल दूंगा मैं इस प्लेलिस्ट का, तो आप इस प्लेलिस्ट को देख लें। और विक्रमजीत सर की दोस्तों रीजनिंग में बहुत महारत हासिल है, बहुत शानदार टीचर हैं। और आदित्य रंजन सर को तो आप जानते ही हैं मैथ के लिए, अगर आप चाहें मैथ पढ़ना तो आदित्य रंजन सर की एक प्लेलिस्ट बनेगी, बनी हुई है आपकी 60 डेज और 60 मैराथन, ठीक है। 60 दिन में 60 मैराथन की एक प्लेलिस्ट है, आप उस मैराथन को भी दोस्तों देख सकते हैं। रोज दो वीडियो आप कवर कर कर 30 दिन में दोस्तों आप ऐसे भी दोस्तों इसको कवर कर सकते हैं अगर आप मैथ में कमजोर हैं तब। तो दोनों टीचर बहुत शानदार हैं। आदित्य रंजन सर मैथ के दोस्तों बहुत जबरदस्त एकदम टीचर हैं और विक्रमजीत सर भी दोस्तों बहुत जबरदस्त टीचर हैं। और ऑफलाइन में दोनों ने दोस्तों बहुत अच्छे खासे झंडे गाड़ रखे हैं और ऑनलाइन में भी दोस्तों बच्चे आप सभी जानते ही हैं, मुझे ज्यादा कुछ कहने की जरूरत ऐसी है नहीं, ठीक है। दोनों ही जबरदस्त दोस्तों टीचर हैं, तो आप इन दोनों से दोस्तों कवर कर सकते हैं अपनी रीजनिंग और अपनी मैथ को। तो इस प्रकार से दोस्तों आप फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो फ्री में रीजनिंग मैंने आपको बता दी कैसे आपको करनी है। और अगर दोस्तों आप यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी पुलिस कांस्टेबल की दोस्तों दो बुक्स आती हैं जो बहुत शानदार हैं। एक तो दोस्तों आपकी ये चक्षु पब्लिकेशन प्रकाशन की है, जो दोस्तों आपकी स्टडी गाइड है, ये बहुत शानदार दोस्तों बुक है। इसमें हर एक सब्जेक्ट जो भी दोस्तों आपके सब्जेक्ट यूपी पुलिस में है उस पर दोस्तों बेस्ड 2024 के लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित दोस्तों ये पुस्तक है और बहुत जबरदस्त दोस्तों ये पुस्तक आपको देखने को मिलती है जो चक्षु पब्लिकेशन प्रकाशन की तरफ से स्टडी गाइड आती है। इसकी दोस्तों एक बुक और आती है दोस्तों जो है आपके PRACTICE SET। इसमें दोस्तों आपको 8 सॉल्व पेपर मिलेंगे और 2500 प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे, 15 PRACTICE SET आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो ये दोनों बुक दोस्तों कॉम्बो ले लीजिएगा, इसका DESCRIPTION में लिंक दिया है। FLIPKART और AMAZON दोनों जगह से दोस्तों आप इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं दोनों को। तो दोनों के लिंक दोस्तों DESCRIPTION में है, आप लोग ऑर्डर कर सकते हैं। बाकी मैंने बताया आपको रीजनिंग और मैथ के लिए दोस्तों मैं पीडीएफ जो है एकदम वो आपकी प्लेलिस्ट पिन कर दे रहा हूँ, आप प्लेलिस्ट पर जो जाकर आप सभी लोग वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं बाकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।